हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। आज मैं बहुत ही सुंदर डोरमेट का डिज़ाइन लेके आई हूँ और इसे मैं एक फंदे से बनाने वाली हूँ। ये डोरमेट एक फंदे से स्टार्ट होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और ये देखिए, कपड़े की मैंने आधी इंच चौड़ाई काट के रख दिया है, ज़्यादा नहीं, आधा इंच चौड़ाई ले लिया है मैंने। और एक गांठ मैंने सिलाई पे लगा लिया है। ज़्यादा पतला हमारा कपड़ा नहीं है, उसके हिसाब से मैंने नौ नंबर की सिलाई ले लिया है। और ये देखिए, सिलाई को धागे में डालेंगे और धागे को ऊपर की तरफ से इस तरीके से लपेट कर बुनाई करेंगे। और यहाँ पे देखिए, ये हमारा दो फंदा हो गया है। और फिर से हम उसी तरीके से देखिए धागे को ऊपर की तरफ ले जाकर नीचे की तरफ से लाकर इस तरीके से बुनाई करेंगे। और यहाँ पे देखिए, अब तीन फंदा हो गया है हमारा। और इसी तरीके से हर सिलाई में बुनाई करते जाएंगे, ऊपर से घुमाकर नीचे की तरफ से लाकर बुनेंगे। इधर से भी और उधर से भी एक एक फंदा हमारा हर सिलाई में बढ़ता जाएगा। अभी तो फ्रेंड्स मैं आपको एक ही कलर का डोरमेट बनाना बता रही हूँ, बाद में मैं इसका दो कलर वाला भी डोरमेट बनाकर आपको बताऊंगी। और इसी तरीके से बुनाई करते जाएंगे और हर सिलाई में एक एक फंदे हम बढ़ाते जाएंगे। आपको कितना लंबा कितना चौड़ा डोरमेट चाहिए आप उसके हिसाब से फंदे बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको छोटा ही डोरमेट बनाकर दिखाऊंगी, आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा बना सकते हैं। और ये देखिए, इसी तरीके से बुनाई करते जाएंगे। हर सिलाई में हमारा फंदा बढ़ता जाएगा, एक एक फंदा किनारे से बढ़ाते जाएंगे और बुनाई करते जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको थोड़ा सा बुनकर तब दिखाती हूँ। देखिए, एक फंदा, दो फंदा और ये तीन, चार, पाँच, छः और एक सात, सात फंदा हो गया। इसी तरीके से हम बुनाई करते जाएंगे। इस डोरमेट को फ्रेंड्स आप चाहें तो पुरानी साड़ी या फिर पुराने दुपट्टे से भी बना सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ग्यारह फंदे मैंने इधर से बढ़ा लिया है और उधर से भी मैंने ग्यारह फंदे बढ़ा दिए हैं। बीच वाला फंदा छोड़कर दोनों तरफ से बराबर बराबर फंदे हमें बढ़ाने हैं। और दोनों तरफ से मैंने ग्यारह ग्यारह फंदे बढ़ा दिए हैं बीच वाला फंदा छोड़कर।
आपको कितना लंबा चौड़ा डोरमेट चाहिए, आप उसके हिसाब से फंदे बढ़ा सकते हैं। दोनों तरफ़ से बराबर बराबर फंदे हमें बढ़ाने हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको छोटा डोरमेट बनाकर दिखा रही हूँ, इसीलिए मैंने ग्यारह ग्यारह फंदे दोनों तरफ़ से बढ़ा दिए हैं। और अब हम फंदे नहीं बढ़ाएँगे। और अब उल्टे साइड से एक एक फंदे हमें घटाने हैं। दो फंदे का एक फंदा करना है। ये देखिए इस तरीके से दो फंदे का एक फंदा करना है। और बाकी के फंदे इसी तरीके से उल्टी बुनाई कर लेंगे। साड़ी का कपड़ा है, थोड़ा फंस रहा है। बाकी के फंदे उल्टी बुनाई करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये डोरमेट बनाना बहुत ही आसान है। एक बार आप ज़रूर से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत जल्दी बनकर तैयार भी हो जाता है ये डोरमेट। इसी तरीके से फ्रेंड्स, उल्टे साइड से दोनों तरफ़ से एक एक फंदे हमें घटाने हैं और सामने की साइड से पूरी सिलाई ऐसे ही उल्टी बुनाई करनी है। और ये देखिए, ये फंदा मैंने गलती से बुन दिया है, इसे हम खोल देंगे। लास्ट के दो फंदे छोड़कर दो का एक फंदा करना है हमें। ये वाला सिलाई हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। और अब सामने की तरफ़ से पूरी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। इसमें हमें फंदे नहीं घटाने हैं, ऐसे ही बुनकर तैयार कर लेंगे। और फिर से उल्टे तरफ़ से हम आ गए हैं, उसी तरीके से फंदे हमें घटाने हैं। दो फंदे का एक फंदा करना है स्टार्टिंग में और लास्ट में भी उसी तरीके से फंदा घटाएँगे। लास्ट में दो फंदा जब हमारा रह जाएगा तो दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। सामने की तरफ़ से पूरी सिलाई उल्टी बुनाई करनी है हमें। उसी तरीके से हम बुनाई करते जाएँगे और हमारा डोर मेट बनता जाएगा। जितना भी बड़ा आपको डोर मेट चाहिए फ्रेंड्स, आप बना सकते हैं। फंदे बढ़ाते जाइए और फिर घटाते जाइए। इसी तरीके से हमारा डोर मेट बनकर तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, घटाते घटाते हमारा तीन फंदा रह गया है। इसे भी हम घटा लेंगे। ये देखिए दो का एक कर देंगे।
और लास्ट में भी दो का एक कर देंगे। अब हमारा एक फंदा बचा हुआ है, इसमें हम गांठ लगा देंगे। और ये धागा जो हमारा लटक रहा है नीचे की तरफ से, इसे हम उल्टे साइड इसी तरीके से देखिए फंसा कर एक गांठ लगा देंगे। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो please friends, please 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 हमारे चैनल को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपने हमारे वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।